हमारे देश में अंगिनत चमतकार होते रहते हैं। ऐसे में चमतकारी मंदिरों की भी देश में कोई कमी नहीं है। ऐसा ही एक चमतकारी मंदिर के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। ये मंदर सिर्फ देश ही नहीं, विदेशों में भी काफी प्रसिद है। इस मंदर में ऐसा चमतकार होता है, जिसे देख कर हर कोई हैरान रह जाता है। आपको भी एक बार इस चमतकारी मंदर के बारे में जाना चाहिए और चमतकारों को जरूर देखना चाहिए। आये जान दे हैं इस मंदिर में आखिर कौन सा चमतकार होता है और आखिर इतना चमतकारी मंदिर हमारे देश में कहां इस्थित है भगवान गणेश का ये चमतकारी मंदिर ऐसा है जहां भगवान को भी पसीना निकलता है जी हां बिहार के गया जिले के रामशिला परवत की तलहटी में बने रामशिला ठाकुरबाडी में इस्थित भगवान गणेश की मूर्ती को गर्मी के मौसम में पसीना आता है यहां के पंडितों का कहना है कि भगवान को हर साल गर्मी में पसीना आता है भगवान को गर्मी से राहत देने के लिए मूर्ती के आसपास पंखे लगा रखे हैं साथ ही ठंड़क के लिए मूर्ती पर चंदन का लेप भी लगाया जाता है इसके अलावा उन्हें चंदन दूध दही का लेप लगाया जाता है जिससे की ठंड़क बनी रहे खबरों की माने तो ये मंदिर विश्व प्रसिद्ध है यहां पित्र पक्ष मेला में दूसरे दिन का पिंड़दान होता है इसके संबंध में मानेता है कि भगवान शीराम पिंड़दान करने गया के इसी स्थान पर आये थे जिसकी वज़द से यहां राम शीला पहाड थाकुर बाड़ी राम सरोवर उपस्थित है इस मंदिर को लेकर वग्यानिक भी आश्चर चकित हैं कि भला मूर्ती से पसीना कैसे निकल सकता है लेकिन कुछ वग्यानिकों का कहना है कि इस मंदिर में मौजूद चमतकारी मूर्ती मूंगा पत्थर से बनी हुई है और मूंगा पत्थर की प्रवत्ती काफी गर्म होती है इसलिए जब भी अधिक गर्मी होती है इस पत्थर से पानी निकलने लगता है इस मंदर के गणिश की मूर्ती को पसीना निकलता है कोई नई बात नहीं है क्योंकि ऐसा तो इस मंदर में हर वर्ष होता है लेकिन आखिरकार ये भक्तों की भक्ती ही है जो वो यहां जाते हैं और इस अनों के मंदर के दर्शन करते हैं जहां स्वयम श्री गणिश की मूर्ती से गर्मियों के दिनों में पसी ना निकलता है